स्लाम अलेकुम बच्छों, कैसी हैं आप सब, मुझे आप सब खेयर से होंगे बच्छों कर हमने पड़े हैं एक सिदस तक स्वाव अलुस्ताम आज का काम हमारा ये है कि आज हम स्वाव अलुस्ताम और उसके माईदे पड़े के पेज नोबर 10 पर एक सिरी तक 20 तक स्वाव अलुस्ताम याद भी करेंगे और उसको की पॉप्य वेड़ेंगे बच्छों आज का हमारा टॉपिक है अस्मा अलुस्ताम अल्ला के सिपाती नाम आपको याद करना है और उसके मतलब समझने हैं जैसा कि आप जानते हैं अल्ला के सिपाती नाम को अस्मा अलुस्ताम कहा जाता है अल्ला के नामों को याद इसलिए किया जाता है ताकि उसकी शान बुलन मरतबा और अजमत का पता चल सकी अल्ला के नामों से हमें ये पता चलता है किары किसे दर रहामान और रहीम हैं और कितना रहन करने वाला है ि असमय Dumma के मायने को समझ लेने से हमारे दिल में आप असमयَ होती है और असमय। असमय की पर से असमय थिया हुआ है चलें बच्सों पेज नमबर 10 पर असमय को असमय थिये हैं ये आपको पढ़ने हैं और अपनी कौपी में भी इसी तरह करने है पहले नहाँ हमें अल-अलियो बुलंदो बरतबा बरतब अल-कबीरो बहुत बड़ा अल-हफीजो हिफाज़त करने वाला अल-मुकीतो सबको रोजी और तवनाई देने वाला अल-हसीबो हिसाब लेने वाला अल-जलीलो बड़ी शान वाला अल-करीमो बहुत करीम अल-रकीबो हर चीज़ पर निग्रान अल-मुजीबो दुआएं पबूल करने वाला अल-वासे वुसत देने वाला अल-हकीमो बहुत ही हिकमत वाला अल-वदूदो बहुत महबत रखने वाला अल-मजीदो बहुत अजमत और शान वाला अल-बाईसो मौत के बाद दुबारा उठाने वाला अल-शहीदो गवाह अल-हको हक परकाई अल-वकीलो कारसास अल-वीयो नहायत ताकतवर अल-मतीनो बड़ा जबरदस्त अल-वलीयो दोस्त बच्चों इन सब के आपको पता है हम कहीं नगई नामों को विर्द करते हैं मुसलसल कहीं नगई जहां हमें जरूरत होती अल-वाला के नामों को विर्द करनेगी हम इसका विर्द करते हैं ताकि अल-वाला से हमारा ताल्व मजबूत और मुकमल हो बच्चों आज आपको ये काम करना है अपनी कौपी में मेंचिन करना है डेट और डे और चैप्टर की हैडिंग डालके आपको ये काम अपनी कौपी में करना है उमीद है आपको ये चैप्टर समझ वाया होगा जिजाक अला अला आपिस